रहे हैं Tricks Expert. दोस्तों, अगर आप bank of india के यूज़र हैं और आप अगर चाहते हैं कि bank of india के इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ कर सके, bank of india की जितने भी ऑनलाइन सर्विसेज है उसको आप यूज़ कर सके ताकि आप घर बैठे कुछ काम को कर सके, चाहे वो आप अपने ट्रांजेक्शन्स को देखना हो, चाहे किसी को पैसे ट्रांसफ़र करना हो, या फिर चाहे किसी से पैसे लेना हो, या फिर आप और भी अन्य कई ऐसे यूजेस हैं, आप चाहे ऑनलाइन टिकट बुकिंग करना चाहते हैं, ऑनलाइन रिचार्ज करना चाहते हो, या फिर और तमाम दुनियादारी जितनी भी चीज़ें होंगी वो आप कैसे कर सकेंगे। तो bank of india के इंटरनेट बैंकिंग से रिलेटेड मैं कई सारे टॉपिक्स को लेकर इस वीडियो में बात करूंगा, उसे प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा और कैसे आप ऑनलाइन लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने से लेकर कैसे अंदर आप चीज़ें काम करेंगे, क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए और भी बहुत कुछ। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, bank of india के अगर आप नेट बैंकिंग को ओपन करना चाहेंगे तो आपको प्रॉब्लम ये होगी, सावधानी ये बरतना है कि आपको डायरेक्ट लिंक पे आप जाएंगे तो आपको नहीं ओपन होगा, कई प्रॉब्लम्स आएंगे। तो आप सिंपली BOI लिख दें गूगल पे, जो पहला लिंक आपको मिलेगा bank of india का, bankofindia.co.in, just click on that. ठीक है, ये देखिए ओपन हो गया, करेक्ट। अब यहाँ देखिए आपको सब चीज़ें हैं, यहाँ पर आपको इंटरनेट बैंकिंग दिख रहा होगा, है ना। इसके बाद नीचे में पर्सनल है, तो क्लिक ऑन this, यहाँ क्लिक करेंगे आपको एक अलग से पॉपअप विंडो आएगा। ये देखिए यहाँ पे ओके पे बस क्लिक करना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना है, बस जैसा बता रहा हूँ इसको फॉलो करें और वीडियो को लास्ट तक देखें। ओपन हो गया, करेक्ट। यहाँ आपको आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है, वो यहाँ पे वो लॉगिन आईडी पासवर्ड डालना है जो आपको बैंक के द्वारा इंटरनेट बैंकिंग के लिए प्रोवाइड की गई थी। चलिए जल्दी से मैं इसे डाल के लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। दोस्तों, जैसा कि मैंने लॉगिन कर लिया है, आपको कई बार जो अभी आपको विंडो पे दिख रहा है, जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपको ये आएगा। और अच्छी बात यह है कि आज मेरे पास ये आ गया ऑप्शन, तो मैं आपको और ये चीज़ एडवांस में बता दे रहा हूँ, है ना। देखिए ऐसा होता है कि यहाँ पे हर 3 महीने में, या फिर आप यूँ कहें कि हर 2 महीने 1 महीने में ट्रांजैक्शन पासवर्ड और profile password, sorry transaction password और लॉगिन पासवर्ड होता है, यहाँ पे दोनों को चेंज करना पड़ता है। जैसे कि इंटरनेट बैंकिंग को यूज़ करने के लिए bank of india में आपको एक लॉगिन पासवर्ड, एक ट्रांजैक्शन पासवर्ड और एक लॉगिन आईडी, 3 चीज़ें दी जाती है जो इंपॉर्टेंट होता है। और ये तीनों को कभी आपको किसी से भी शेयर नहीं करना रहता है, किसी को भी नहीं बताना रहता है थर्ड पार्टी को, नहीं तो आपके सारे पैसे ट्रांसफ़र हो जाएंगे, सारे पैसे कट जाएंगे, सिंपल से वर्ड्स में कहूँ तो। तो पहला होता है लॉगिन पासवर्ड। जब आप लॉगिन करेंगे तो आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, ठीक है। ट्रांजैक्शन पासवर्ड का क्या यूज़ है? जब आप ट्रांजैक्शन पासवर्ड मतलब जब आप किसी चीज़ में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, ऑनलाइन पेमेंट कहीं कर रहे होंगे, है ना, किसी को ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र कर रहे होंगे, चाहे वो IMPS हो, RTGS हो, NEFT हो, कोई भी हो, ठीक है।
तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा, उस पर OTP आएगा और लास्ट फाइनली OTP आएगा, वन टाइम पासवर्ड आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। करके मैं बताऊंगा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ट्रांजैक्शन पासवर्ड जब एक्सपायर होते रहेगा, जब आप लॉगिन जैसे ही करेंगे ना तो आपको कहेगा कि आपका लॉगिन जो आपका इंटरनेट का ट्रांजैक्शन पासवर्ड है या फिर जो आपका लॉगिन पासवर्ड है वो एक्सपायर हो गया, चेंज कर लीजिए, है ना। मान लीजिए कभी आपको जल्दी में रहा, मान लीजिए आप ट्रांजैक्शन करने के लिए लॉगिन नहीं कर रहे हैं, तो आप चाहेंगे तो इसको स्किप कर सकते हैं और ट्रांजैक्शन पासवर्ड को बाद में भी आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। जब भी लॉगिन करेंगे ये आपसे पूछा जाएगा, जब तक चेंज नहीं करेंगे तो आप ट्रांजैक्शन पासवर्ड को चेंज किए बिना आप ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, लेकिन सारे चीज़ों को देख सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे लिखा है click here to go ahead without changing transaction password, यानी कि आप इसको बिना क्लिक किए आप आगे बढ़ सकते हैं बिना ट्रांजैक्शन पासवर्ड को चेंज किए, ठीक है। स्टार्ट टोकन आपको दिया जाता है bank of india की तरफ से, अगर आप उसको रखते हैं तो आपको लैपटॉप में एक सॉफ्टवेयर टाइप का रहेगा, वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट होता रहेगा, वो खुलता रहेगा। तो मैंने नहीं रखा है, बस मैं यहाँ डाउनलोड लेटर पर क्लिक करूँगा और आगे बढ़ जाऊँगा, ठीक है। ये देखिए ये मेरा खुल गया है, है ना। यहाँ पे क्या क्या रहता है ये देखिए, ये इंटरफेस है, होम इंटरफेस है, ये bank of india के इंटरनेट बैंकिंग का नॉर्मल यूजर्स हमारे आपके जैसे, ठीक है। खाता है, लेन देन है, टैक्स पे है, क्रेडिट कार्ड है, डीमैट है, अनुराध है, मेल, विकल्प, गतिविधि एटसेट्रा। यहाँ पर अंतिम लॉगिन की तिथि और माफ़ी चाहूँगा, ठीक है, लॉगिन पासवर्ड समाप्त होने की तिथि यहाँ पर बताया जाएगा, है ना। लॉगिन पासवर्ड देखिए कितने दिनों में समाप्त होता है, 3 6 6 दिन में, यानी कि एक साल में लॉगिन पासवर्ड। और ट्रांजैक्शन पासवर्ड हर 3 महीने में, शायद कंफर्म मैं नहीं हो पा रहा हूँ, लेकिन हर 3-1 महीने में समाप्त हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्लिक here अपने आधार संख्या को लिंक करने के लिए, लिंक है तो क्लिक करने की जरूरत नहीं है, ऐसे भी आप लिंक ना करें, वो ऑटोमेटिक लिंक होगा या तो फिर बैंक आपको करवाएगी, ठीक है। यहाँ नीचे आपका बचत खाता, यहाँ पैसा, यहाँ पर ख़त्म, नियम शर्त है, डिस्क्लेमर, हमसे संपर्क करें, करेक्ट। ये bank of india का सब कुछ है। लॉगिन लॉग ऑफ यहाँ से करना है आपको, ठीक है। आपकी गतिविधि यहाँ है। अब चलिए बारी बारी से मैं आता हूँ, खाता पर क्लिक करते हैं तो क्या हमें मिलेगा, चलिए देखते हैं। यहाँ आपके खाते से संबंधित सारी जानकारी आपको देखने को मिल रही है। हालांकि मैं कभी भी अपने अकाउंट नंबर को नहीं दिखाता हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग मिसयूज़ या फिर कुछ ऐसा करने की सोच रहे हैं तो ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, हालांकि, ठीक है। अब चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे देखिए क्या है, खाता पर जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर से आपका पूरा मिनी स्टेटमेंट और यहाँ से आपको पूरा account detail, account statement, cheque status inquiry, clearing instrument, RTGS NEFT transaction देख सकेंगे, पेंशन का आपका देख सकेंगे, TOD inquiry कर पाएंगे, लाइन इंक्वायरी कर पाएंगे, FFD link देख पाएंगे, नॉमिनी डिटेल देख पाएंगे ना। इस पर क्लिक करके अकाउंट डिटेल और अकाउंट स्टेटमेंट, अकाउंट डिटेल में आपके नाम, पता, टोटल आपका अकाउंट में क्या है नहीं है वो बताएगा। अकाउंट स्टेटमेंट जिसको आप पासबुक वो जो प्रिंट कराते हैं ना, पूरे डिटेल कब कितना कहाँ निकला, कितना इंटरेस्ट आया, वो अकाउंट स्टेटमेंट में आएगा। अकाउंट स्टेटमेंट में कैसे क्या करेंगे, तो चलिए बताता हूँ मैं। अब अकाउंट स्टेटमेंट पे मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है, ये देखिए ओपन हो रहा है, है ना। इसमें आपको मंथली, ईयरली ऐसा करके आपको दिखाएगा। देखिए यहाँ पूछ रहा है कि क्या देखना है, ट्रांजेक्शन अमाउंट को हिसाब से देखना है या डेट के हिसाब से देखना है, असेंडिंग ऑर्डर देखना है, डिसेंडिंग ऑर्डर रखना है, ठीक है। यहाँ पर डेट डाल दीजिए, यहाँ फ्रॉम, यहाँ एक डाल दीजिए, यहाँ एक डाल दीजिए, है ना। और यहाँ पर बोथ क्रेडिट एंड डेबिट, मतलब जो पैसे आए वो भी, जो पैसे गए वो भी, दोनों। डिस्प्ले ऑन सेम पेज कर दीजिए, या फिर कह दीजिए कि इसको टेक्स्ट पेज फॉर्मेट में कर दो, सेव कर दो, या एक्सेल फॉर्मेट में। अगर डिस्प्ले ऑन सेम पेज करेंगे तो यहीं पे एक पेज खुलेगा जिसमें पूरा डिटेल आपको दिखाया जाएगा, है ना। स्टेटमेंट पर क्लिक करना है या प्रिंट पर क्लिक करने का ऑप्शन है। तो इस तरह से आप अपने अकाउंट डिटेल को स्टेटमेंट देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ करंट अकाउंट दिया हुआ है, इधर देखिए, यहाँ ओवरड्राफ्ट, यहाँ कैश क्रेडिट, ठीक है। मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहूँगा, 10 मिनट के अंदर मैं चाहूँगा कि ख़त्म कर दूँ, ठीक है। 7 मिनट हो गए हैं, तो आगे भी मैं वीडियो बनाऊँगा, ऐसा नहीं है, मैं इसी टॉपिक को लेकर और कई सारे वीडियो बना सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो डिपॉजिट अकाउंट, तो मैं ऐसा करता हूँ कि सिर्फ खाता का ही आज रखता हूँ इस वीडियो में। सोचा था पूरा चीज़ टच कर दूंगा, लेकिन खाते को ही रखता हूँ, बाकी और काफ़ी अच्छी मतलब पेचीदा चीज़ें हैं, वो कुछ गलत अगर बता दूँ या फिर कुछ प्रॉपरली नहीं बता पाऊँगा तो आप एग्जैक्टली कर नहीं पाएंगे। डिपॉजिट अकाउंट में क्या है, आपके अकाउंट का जो आपका सेविंग अकाउंट या जो भी अकाउंट है उसकी डिटेल यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे अकाउंट समरी, यहाँ से भी आप वही चीज़ देख सकते हैं, अकाउंट डिटेल देख सकते हैं, डिपॉजिट शेड्यूल देख सकते हैं, ओके। अब क्या है यहाँ पे, इसको ओपन कर लो फिर से एक बार, और यहाँ पे है रजिस्टर अकाउंट नॉमिनी। अगर नॉमिनी नेम अभी तक आपने नहीं दिया है तो आप नॉमिनी नेम यहाँ से दे सकेंगे। यहाँ पे लोन अकाउंट आप अपना देख पाएंगे कि लोन आपने जो लिया है, लेना चाह रहे हैं तो ऑल अकाउंट। यहाँ पर टैक्स डिडक्शन इंक्वायरी आप कर सकेंगे कि टैक्स आपका क्या कितना है नहीं है, ठीक है। और व्यू टैक्स क्रेडिट स्टेटमेंट यहाँ से, और e file e verify IT return अगर आप करते हैं कुछ बैंक से बिजनेस को लेकर, वो यहाँ से लिंक कर सकते हैं आधार कार्ड को यहाँ से। SCSS account यहाँ से आप देखेंगे न्यू ऑप्शन आया है यहाँ पे, और PPF उसके नीचे में है, ठीक है। तो SCSS जो है वो अभी तक कुछ है ना, you may access the following, इतना ये कुछ खुल नहीं रहा है, ठीक है, इसको छोड़ते हैं। और इसमें कुछ चीज़ें अहम बातें हैं जो वो मैं बता दूँ आपको। जैसा कि bank of india के इंटरनेट बैंकिंग को उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं बनाया गया, लेकिन हालांकि बहुत ही अच्छा है, स्मूथ है, और ज़्यादातर आउटर एरियाज़ में, रूरल एरियाज़ में ये बैंक्स हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ है। आगे के वीडियो में मैं आपको bank of india से ट्रांसफ़र कैसे करते हैं पैसे, ठीक है, वो बताऊंगा। bank of india पे आप और क्या क्या कर सकते हैं उस पर बात करूंगा, जैसे कि लेन देन है तो लेन देन में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पैसे IMPS, NEFT और RTGS से पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, या फिर ये क्या होता है, है ना।
ताकि और चीज़ें क्लियर हो सके। उसके बाद फिर टैक्स कैसे पे करते हैं वो भी होगा तो मैं आपको बता दूंगा। बाकी यहाँ से आप और कई चीज़ें, जैसे आपके अकाउंट में मान लीजिए आपका ATM चोरी हो गया, उसे ब्लॉक आप कैसे ऑनलाइन यहाँ आके कर सकेंगे वो भी बताऊँगा। यहाँ पे देखिए आपको RTGS, NEFT और IMPS सब दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो एक बार खुद से ओपन करके देख सकते हैं, लेकिन छेड़खानी कुछ मत कीजिएगा, नहीं तो हो सकता है ब्लॉक हो जाए या फिर आपके पैसे कट जाएँ। तो हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। प्लीज़ वीडियो लाइक कर ले, चैनल सब्सक्राइब कर ले अगर नए हैं तो, और आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत बहुत thank you so much, आपने मुझे इस काबिल समझा है ना। और आप बने रहिए हमारे साथ, और आगे भी हमें इसी तरह के वीडियो बनाना है ही, और आप मोटिवेट करिए और ख्याल रखें आप सभी अपना, खुश रहें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।